हेलो स्टूडेंट्स, कल हमने चैप्टर स्टार्ट किया था, चैप्टर नंबर फिफ्टीन नौकर, ठीक है? यहीं यहाँ तक हमने रीड किया था, आज हम आगे करेंगे। आगे क्या है? कुछ वर्षों तक गांधी ने आश्रम के भंडार का काम संभालने में मदद दी। सवेरे की प्रार्थना के बाद वे रसोई घर में जाकर सब्जियां छीलते थे। रसोई घर या भंडारे में अगर वे कहीं गंदगी या मकड़ी का जाला देख पाते थे तो अपने साथियों को आड़े हाथों लेते। अब कहते हैं कि कुछ वर्षों तक गांधी जी ने आश्रम के भंडार में जहाँ खाना बनता था वहाँ का काम संभालने में उनकी मदद की। सुबह की प्रार्थना के बाद वह रसोई घर में जाते, सब्जियां छीलते थे। रसोई घर में या भंडार में अगर उन्हें कहीं गंदगी या मकड़ी का जाला दिखाई देता था तो अपने साथियों को वे आड़े हाथों लेते, मतलब उनसे सख्ती से पेश आते थे। उन्हें सब्जी, फल और अनाज के पौष्टिक गुणों का ज्ञान था। एक बार एक आश्रमवासी ने बिना धोए आलू काट दिए। गांधी ने उसे समझाया कि आलू और नींबू को बिना धोए नहीं काटना चाहिए। अब गांधी जी को सब्जियों और फलों के जो पौष्टिक गुण होते हैं उनका भी पूरा ज्ञान था। और एक बार क्या होता है कि एक आश्रमवासी जो भी उसी आश्रम में रहता है वह क्या करता है कि आलू को बिना धोए ही काट देता है। और तब उसे गांधी समझाते हैं कि आलू और नींबू को हमेशा धोकर ही काटना चाहिए, बिना धोए नहीं काटना चाहिए। एक बार एक आश्रमवासी को कुछ ऐसे केले दिए गए जिनके छिलकों पर काले चकत्ते पड़ गए थे। उसने बहुत बुरा माना। तब गांधी ने उसे समझाया कि ये जल्दी पच जाते हैं और तुम्हें खास तौर पर इसलिए दिए गए हैं कि तुम्हारा हाजमा कमज़ोर है। अब एक बार फिर क्या होता है कि एक आश्रमवासी को कुछ इस तरह के केले दिए जाते हैं जिनके ऊपर काले काले चकत्ते पड़ गए होते हैं, मतलब वह थोड़े काले काले हो गए होते हैं। और वह आश्रमवासी इस बात पर बहुत बुरा मानता है। तब गांधी जी उसे समझाते हैं कि जो ऐसे केले होते हैं वह जल्दी पच जाते हैं और तुम्हें खास तौर पर दिए गए हैं क्योंकि तुम्हारा हाजमा खराब रहता है। गांधी आश्रमवासियों को अक्सर स्वयं ही भोजन परोसते थे। इस कारण वे बेचारे बेस्वाद उबली हुई चीज़ों के विरुद्ध कुछ कह भी नहीं पाते थे। दक्षिण अफ्रीका की एक जेल में वे सैकड़ों कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का कार्य कर भी चुके थे। आश्रम का एक नियम यह था कि सब लोग अपने बर्तन खुद साफ करें। रसोई के बर्तन बारी बारी से कुछ लोग दल बांधकर धोते थे। एक दिन गांधी ने बड़े बड़े पतीलों को खुद साफ करने का काम अपने ऊपर लिया। इन पतीलों की पेंदी में खूब कालिख लगी थी। राख भरे हाथों से वह एक पतीले को खूब जोर जोर से रगड़ने में लगे हुए थे कि तभी कस्तूरबा वहां आ गई। उन्होंने पतीले को पकड़ लिया और बोली, ये काम आपका नहीं है, इसके करने को और बहुत से लोग हैं। क्या होता है कि एक बार आश्रम का नियम था कि सब लोगों को अपने अपने बर्तन साफ करने होते हैं और रसोई के बर्तन बारी बारी से कुछ लोग अपना दल बांधकर धोते थे। और एक बार क्या होता है कि एक दिन गांधी बहुत बड़े बड़े पतीलों को खुद ही साफ करने लगते हैं और उनमें जमी बहुत सी कालिख होती है और राख भरे हाथों से वे एक पतीले को खूब ज़ोर ज़ोर से रगड़ने लगते हैं, साफ करते हैं कि तभी वहाँ पर कस्तूरबा आ जाती है और वह उनसे बोलती है कि ये काम आपका नहीं है, इस काम को करने के लिए और भी बहुत से लोग हैं। ठीक है, यहीं तक आज हम रीड करेंगे, नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट पार्ट करेंगे। Okay, thank you.